आप सभी दर्शकों का nation vision with ROOPA LALL में फिर एक बार स्वागत है। आज हम हाफरीगंज पीएचडी डिपार्टमेंट के एई ऑफिस के सामने खड़े हैं और हमारे ठीक पीछे आप बहुत सारे बड़े-बड़े पाइप्स आप देख पा रहे हैं और ये एक प्रोजेक्ट है, फेलियर प्रोजेक्ट है और उसका कंप्लीट डिटेल हमें अगेन प्रकाश अधिकारी जी से मिलेगा, तो हम उन्हीं से जानेंगे कि ये पूरा माजरा क्या है, किस वजह से ये प्रोजेक्ट फेलियर रहा है।
नमस्कार। जैसे मेरे पीछे आप देख पा रही है, ये प्रोजेक्ट आज से करीबन मेरे ख्याल से पंद्रह साल से ज़्यादा हो चुका है, पंद्रह से सत्रह अठारह साल होना चाहिए ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था। ये जो पाइप्स दिख रहा है आपको, ये डीआई पाइप है, 500 डाया बोलते हैं इसको। ये करीबन 200-300 से ज़्यादा पाइप यहाँ डंप किया हुआ है। ये पाइप एक समय में पड़ा था मंगलूटान गुप्तापड़ा पंचायत के अंदर एक जंगल में पड़ा था, जहाँ कभी पीडब्ल्यूडी के क्वारी हुआ करता था एक समय में मंगलूटान के पास, हमारे गिरबिया मुर्दाखारी ब्रेरियल ग्राउंड। हाँ, इसको यहाँ पे लाया गया पीएचडी में। ई साहब थे सतीश सर, मैं उनका धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने आज इस नेशन को लॉस होने में अंडमान का बहुत पैसे, कई सौ करोड़ रुपया उन्होंने बचा दिया। मेरे माध्यम से मैं उनको धन्यवाद दूंगा क्योंकि ये पाइप कई सालों से वहाँ पड़ा हुआ था मेरे क्षेत्र में। जब मैं देखा कि उस पाइप को आ, कोई कोई आ, जो लोग हैं, बच्चे हैं, जो दारू पीते हैं, बदमाशी करते हैं, वो तो तोड़ के इसको जैक लगा के तोड़ते हैं और तोड़ के दस रुपया किलो के भाव में बेच देते हैं। एक एक पाइप करीबन पचास साठ हज़ार रुपया का होगा, इससे ज़्यादा ही होगा मेरे ख्याल से, लाखों रुपया का एक एक पाइप का कॉस्ट है। यहाँ आप देख पा रहे हैं दो तीन सौ पाइप है, ऐसा कई पाइप चोरी भी हो चुका है। फिर उसके बाद उनको मैं रिक्वेस्ट किया, उन्होंने अपना ओन इंटरेस्ट दिखाकर इनको अपने कैंपस के पास, पीडब्ल्यूडी के कैंपस है, यहाँ पे ला के रखे ताकि ये सेफ रहे, चोरी ना हो सके। ये प्रोजेक्ट है INDRA NALA DAM PROJECT का ये पाइप है। INDRA NALA DAM मेमियो हसमाताबाद के पास वंडूर विलेज के वंडूर पंचायत के अंडर दायरे में आता है। इसका पूरा पाइपलाइन लेइंग उस मेमियो से लेके और इसका पूरा सिप्पी घाट तक करीबन इसका काला पत्थर एरिया से भी आगे तक इसका लेइंग हो चुका है, करीबन चार तीन चार किलोमीटर से भी ज़्यादा। और बचे हुए पाइप ये लेइंग होके जाना था आगे तक, वो तब तक प्रोजेक्ट जो है रुक गया और ये पाइप यहाँ आके आपके सामने अभी डंप है। ये कई सौ करोड़ का, कम से कम दो तीन सौ करोड़ का पाइप है और उस प्रोजेक्ट में भी कम से कम सौ से ज़्यादा करोड़ रुपीस खर्चा हुआ है, डीपीआर, प्लानिंग, ग्राउटिंग। प्रोजेक्ट ये हो जाता तो मेरे ख्याल से ऑल्टरनेटिव डैम बहुत सालों से यहाँ डिमांड आ रही है कि धन्नी खाड़ी का ऑल्टरनेटिव डैम, क्योंकि धन्नी खाड़ी का ऑल्टरनेटिव डैम नहीं होने के कारण उस डैम का डीसिल्टिंग नहीं किया जा सकता। अगर डीसिल्टिंग करेंगे तो उनके लिए ऑल्टरनेटिव व्यवस्था होना चाहिए, तो उतना बड़ा पैमाना है। तो ये INDRA NALA PROJECT एक एग्जाम्पल था, ये अगर बन जाता तो आज उसको डीसिल्टिंग भी कर सकते थे। वो जो रेज हुआ, आ, उस रेज होने से भी वो डीसिल्टिंग नहीं होने के कारण उससे हमें फ़ायदा भी नहीं मिल रहा है। वो डीसिल्टिंग होना बहुत ज़रूरी है और डीसिल्टिंग होने के लिए ऑल्टरनेटिव डैम ज़रूरी है। और ऑल्टरनेटिव डैम एडमिनिस्ट्रेशन ने शुरू भी किया था, ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट था, पता नहीं क्यों यहाँ पे बंद हो गया। मैं आपके माध्यम से एडमिनिस्ट्रेशन, हमारे आ, मोदी सरकार तक इस बात को पहुंचाना चाहता हूं। मैं भी इस क्षेत्र का जिला परिषद होने के नाते इस, इसको मैं कई प्लेटफॉर्म में भी उठाया, इस प्रोजेक्ट को दोबारा चालू किया जाए और इंदिरा नाला प्रोजेक्ट को दोबारा अगर शुरू किया जा सकता है, इसका हो सकता है कोई टेक्निकल रीज़न होगा, मुझे इसका आ, नहीं पता। ये M I D P H D के पास इसका पूरा ब्यौरा उनके पास होगा। मैं चाहता हूँ कि एडमिनिस्ट्रेशन इस चीज़ को देखे और इसका जो भी आ, दोषी रहेगा इस प्रोजेक्ट को फेलियर करने जो भी कारण होगा उसके ऊपर दंड लगाए, चार्ज लगाए, जो भी करे, इसका दोबारा इस प्रोजेक्ट को चालू करने से इस क्षेत्र का नहीं पूरा द्वीपों का, इस आइलैंड का म्यूनसिपल एरिया आज जो पानी से जूझ रहा है हमारा डिफेंस एरिया, सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। पोर्ट ब्लेयर में सेकेंड डैम इन मेमियो इंदिरा नाला डैम ये बन सकता है।
जैसे कि आप सभी दर्शकों ने प्रकाश अधिकारी जी को सुना, उन्होंने किस तरह से बताया कि ये INDRA NALA DAM PROJECT जो है हंड्रेड ऑफ करोड़ रुपीज़ इसमें लगे हैं और ये फेलियर रहा और इतना सारा पैसा गवर्नमेंट का वेस्ट गया। एक प्रोजेक्ट जब आता है तो उस पर बहुत सारा वर्कआउट होता है, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तब जा कर के वो इम्प्लीमेंट होता है। जब टेंडर हो गया, इतना सब कुछ परचेस हो गया, उसके बाद में ये प्रोजेक्ट क्यों फेलियर हुआ है, किस वजह से हुआ है, और अगर ये आज ये प्रोजेक्ट रहता तो पानी की जो किल्लत अब हम झेल रहे हैं आइलैंडर्स, वो नहीं होती। अब हम आप सभी दर्शकों को वो जगह ले जा रहे हैं जहां पर INDRA NALA DAM PROJECT का काम चल रहा था, ग्राउटिंग हो रही थी, और वहां पहुंचकर हम बाकी की जो भी जानकारी है वो प्रकाश अधिकारी जी से जानेंगे। बताइए प्रकाश जी, क्या बताना आप चाह रहे थे और अब इतनी दूर आप हमें लेकर के आए हैं?
मैडम, करीबन बारह बजने वाला इस कड़ी धूप में आप भी आइए, बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने इतना कष्ट करके सच में हाँ, पानी को दिल्लत को पूरे द्वीपों में देखते हुए आप भी प्रयास करिए और हमारा भी प्रयास हर समय रहता है कि आ, पानी के दिल्लत से मैं शुरू से लेकर अभी तक मेरा प्रायोरिटी ऑफ वर्क में सोशल एक्टिविटीज़ में जब से मैं कर रहा हूँ पॉलिटिकली गांव में सेवा देता हूँ तो मेरा पानी, सड़क और बिजली लोगों के लिए सबसे पहले मेरा प्रायोरिटी रहता है। और उसी के मुताबिक आज सुबह से लेकर अभी तक आपको मैं जितना भी जगह दिखाया हूँ, और ये एक जगह है जहाँ हम खड़े हैं, वो इंदिरा नाला डैम के नाम पर जो कई सालों पहले, आज से पंद्रह अठारह साल बीस साल पहले की बात है, डेट वाइज जिसका ऑफिस सब डिवीज़न, जिसका INDRA NALA sub division office supply line आज भी वो लकड़ी बिल्डिंग है जहाँ पे शिपिंग के टिकट दिया करते थे एक समय में लेबर कमिश्नर का ऑफिस के अपोजिट में। ये प्रोजेक्ट मेरे नॉलेज में है कि इसमें काफ़ी पैसे, इसका पाइप ऑफ लेइंग आप जो अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको दिखाया फिफ्टी सेंटीमीटर का डाया का जो डीआई पाइप है, करोड़ of rupees, hundred two hundred crore of rupees का आज का लागत होगा मेरे ख्याल से। ये डैम के पास यहाँ भी देखे होंगे, सामने में भी और भी डंप किया हुआ है, ऐसे कई जगह और करीबन पाँच छः किलोमीटर लेइंग भी हो चुका है। लेकिन कहीं ना कहीं इसमें जो भी इंजीनियर्स रहे, जो भी ऑफिसर्स रहे, जो भी ये डीपीआर बनाए हैं और भारत के हमारे सरकार के इतने पैसे आ, कई सौ करोड़ ऑफ़ रुपीस इसमें खर्चा किया गया। ग्राउटिंग जो एक वर्ड है, इनका टेक्निकल वर्ड है, इसका क्या मशीनरी है, क्या टेक्निक है, किस वजह से ग्राउटिंग होता था, ये तो हमें पता नहीं है, पर हम जानते थे इसमें ग्राउटिंग हो रहा है। क्या है, इसके मिट्टी के नीचे सीमेंट के लिक्विड बनाकर पुश किया जाता है पाइप के द्वारा। आप जो दो जो पाइप आप देख पा रही है, ये सारे पाइप्स ऊपर से लेके पहाड़ के उस छोर से लेके पहाड़ के इस छोर तक ये पाइप लगी हुई है और इसमें थाउजेंड थाउजेंड बैग सीमेंट आती थी।
हम्म हम्म। हम्म।
बट सीमेंट कितना लगा, क्या लगा, क्यों ये फेलियर हो गया, ये सोचने वाली बात है।
अच्छा।
इससे जांच के सवाल इसमें आती है।
हम्म
ज़रूर इसमें एक जांच कमेटी बैठना चाहिए, चाहे डैम हुआ नहीं या फेलियर है, टेक्निकल विषय भी हो सकता है, लेकिन मुझे जहाँ तक आ, पता है ग्राउटिंग के माध्यम से इसमें बहुत बड़ा करप्शन और घोटाला हुआ है इसमें। जहाँ तक ये ग्राउटिंग के नाम से जो भी काम हुआ ये सही से हुआ नहीं, जो भी इंजीनियर्स रहे इसको मॉनिटरिंग करना था वो ठीक से किए नहीं, इसी वजह से शायद इसका दोबारा टेक्निकल स्पेशलिस्ट आए होंगे, इसको फेलियर बता दिए, ऐसा कुछ भी विषय रहा होगा। इतने साल पुरानी बात है। मैं मुख्य सचिव और इसके जो भी एक्सपर्ट है इन सबसे मैं अनुरोध करूंगा कि इसके ऊपर दोबारा कार्रवाई किया जाए। इसका क्यों इतने पैसे को बर्बाद किया गया? ये डैम अगर होता तो शायद इस क्षेत्र का पानी का समस्या दूर हो सकता था आज के डेट में। तो ये नहीं होने के कारण कौन-कौन इसमें जिम्मेदार है, इसको बाकायदा उसके ऊपर चार्ज लगाया जाए, कार्रवाई किया जाए, पूछताछ किया जाए, इसका तय तक नीचे तक जाना चाहिए, ये कहाँ तक, ये क्यों फेलियर किया, किसके वजह से फेलियर हुआ, इसको मॉनिटरिंग ठीक से नहीं किया गया। आज ये पूरा आपके सामने है, आज ये पूरा प्रोजेक्ट फेलियर है। आज एक से एक टेक्निक आ चुका है, किसी भी हालत में डैम बना सकते हैं। चलता हुआ पानी में डैम बन रहा है, समुंदर में वेल्डिंग से जेटीज बन रही है, तो ऐसे जगह पे डैम बनना ऐसे कोई असंभव असंभव वाली बात नहीं है, बन तो सकती है, लेकिन इसके ऊपर टेक्निकल विषय है, आ, वो देखने की बात है। तो कहाँ तक, लेकिन मेरा मानना ये रहेगा जो भी खर्चा हुआ, जितने भी पैसे इसमें लगे, इसमें किसके वजह से ये हुआ और क्यों हुआ, अगर नहीं होता तो इसको क्यों किया गया, क्यों इतने पैसे लगाए गए, इसके जांच के विषय है, ये ज़रूर देखना चाहिए। मैं अनुरोध करूंगा। और इसके ऊपर अगर दोबारा होता है तो इस प्रोजेक्ट को दोबारा रिव्यू किया जाए, दोबारा ये जो पाइपलाइन लेइंग हुआ है और जो पाइपलाइन डंप है इसको यूज़ में लाया जाए, ताकि ये नेशन लॉस एक तरह से ये पड़ा है, इसको यूज़ में लाया जाए।
हमारे साथ में यहाँ के स्थानीय लोग भी हैं और इन्हीं के आँखों के सामने ये सारा प्रोजेक्ट चल रहा था। तो एक बाबा हैं, उनसे जानते हैं। क्या है बाबा, बताइए, काम चल रहा था यहाँ पे?
काम तो चल रहा था कभी रात को भी चलता था कभी दिन को भी चलता था।
हम्म।
तो पानी सीमेंट घोला करके डालता था तो है लेकिन कितना डालता करके तो नहीं मालूम हम लोग को तो इधर देखने को तो नहीं आते थे।
हम्म।
क्या लगता है क्यों ये प्रोजेक्ट, ये डैम बनना रुक गया?
ये पर डैम तो सर्वे तो हो गया है, वो सब कर दिया था, लेकिन वो अब ऊपर वाला इंजीनियर सब क्यों रोक के रखा करके तो नहीं मालूम है।
नहीं मालूम। पानी का तकलीफ है आप लोग को?
हाँ। पानी का तो तकलीफ़ है हम लोग तो वही थोड़ा डिगी तालाब खोद के ऐसे थोड़ा अपना घर में यूज़ करते हैं।
हम्म।
ये साल तो बहुत तकलीफ़ है पानी के लिए।
धूप की वजह से।
धूप का जैसे गाड़ी से ही पानी मंगाते हैं हम लोग अपना।
भैया आप भी है यहाँ पर, बताइए क्या बता सकते हैं आप?
जी देखिए मैडम, क्या बताऊँगा मैं। जब मैंने यहाँ पर शुरू में आया नाइन्टी थ्री का बात है तो यहाँ के देखता कि हमें हज़ारों पाइप गाड़ी गाड़ी भर के तेल, गाड़ी गाड़ी भर के आपका कोलतार, गाड़ी गाड़ी भर के सीमेंट आया। सुनने में आया कि हमें INDRA NALA DAM बनेगा।
हम्म
तो बक्कम पुरुषोत्तम मैंने वो तीन रास्ते मोड़ में अच्छा एक बड़ा पैंडल जैसे बना के वहाँ में स्टोन डाल के ओपनिंग कर दिया कि रात दिन काम चलता गया।
हम्म
काम चलते काम चलते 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 सुनने में आया कि हाँ यह डैम अभी बनेगा। तो कई करीब करीब साल दो साल तक पूरा तरह काम करा। काम करते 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 इन लोग क्या करा, आस्ते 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 सुनने में आया कि कि माटी यहाँ में कहीं ब्लास्टिंग करके टेस्टिंग करके दिल्ली भेजा गया।
दो साल क्या तीन चार तीन चार, चार पाँच साल काम किया।
हम्म
दिल्ली से बाद में एक साल दो साल बाद में सुनने में आया कि ये माटी यहाँ में डैम नहीं बनेगा, माटी ठीक नहीं है, पानी नहीं मिलता।
हम्म
तो अब यहाँ से तमाम सीमेंट आपका या डीजल कुलतार पाइप कहाँ चले गए पता नहीं चला।
हम्म सबकी चोरी हो गई।
तो यहाँ में चोरी तो अवश्य हुआ, बड़ा बड़ा लोग ही खाया।
हम्म हम्म
तो यह कहा, लेकिन हम लोग गाँव से किसी को पता भी नहीं चला, ऐसे रात को रात को आया, दिन दिन को आया, फिर कब कब चले गया समझ में नहीं आया।
हम्म। यहाँ एरिया का जो भी
तो लेकिन ये यहाँ डैम बनना बहुत ज़रूरी था। आज यहाँ में देखिए कहीं में पानी नहीं है, सारा नाला डिग्गी सब सूख गया।
हम्म हम्म
यहाँ का लोग हज़ार हज़ार लोग जो आज पानी खरीद के पीता है, खरीद के यूज़ करता है, तो ये तो ठीक नहीं है।
हम्म।
लेकिन हमारा हम मैं यही अनुरोध करूँगा कि ये जिसको जो पैसा जितना पैसा आया, कौन खाया, क्यों खाया, क्यों नहीं बना, इसके ज़रूर कार्रवाई होना। कि हमारा जनता का इतना तकलीफ करना, इतना तकलीफ उठाना अच्छा बात नहीं है।
जैसे कि आप सभी दर्शकों ने ज़िला परिषद मेंबर प्रकाश अधिकारी जी को सुना, बाबा को सुना, और भी हमारे साथ लोग हैं, उन्होंने किस तरह से बताया कि यहाँ पर बहुत ज़ोरों शोरों से करोड़ों रुपए खर्च करके यहाँ पर ये INDRA NALA DAM बनने जा रहा था और इनको भी एक उम्मीद थी कि ये डैम बनने से इनका ये जो पानी का किल्लत ये लोग हर दिन झेल रहे हैं उससे उनको कुछ निजात मिलेगा, मगर बहरहाल ऐसा कुछ हुआ नहीं। साथ ही साथ जो इतने करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद जो मटेरियल आया था उसकी चोरी डिपार्टमेंट के ही लोगों ने कर ली, ऐसा हमें सुनने को मिला। सीमेंट जो यहाँ पर आ रहा था, हज़ारों बैग्स आ रहे थे, वो भी बेच दिया गया कुछ दिखाने के लिए, बस एक आई वॉश था यहाँ पर कि ऐसा हो रहा है वैसे हो रहा है, लेकिन हाँ बहरहाल ऐसा कुछ ज़्यादा कुछ हुआ नहीं बता रहे हैं। तो जिस तरह से प्रकाश अधिकारी जी ने मांग की है, हम भी एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट करते हैं कि जिन्होंने भी इतना बड़ा, कोई छोटा मोटा अमाउंट था नहीं, सौ करोड़ उससे भी ज़्यादा बता रहे हैं, तो इतना पैसा गवर्नमेंट का, जनता का कहाँ गया है, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। जो इंजीनियर्स इसमें इन्वॉल्व थे उन पर कार्रवाई होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए। अगर वो दोषी मिले तो उन पर कार्रवाई भी होनी चाहिए। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत लोगों के नॉलेज में भी नहीं है। हमारी एक छोटी सी कोशिश थी कि आम जनता तक ये बात पहुँचे, एडमिनिस्ट्रेशन तक ये बात पहुँचे। जो भी कारण रहा हो, ये पूरा मटेरियल चोरी हो गया, पाइप हम कई जगहों पर हमें वो पाइप पड़े पड़े सड़ रहा है, तो कहीं पर टुकड़े टुकड़े में मिल रहा है, जैसे कि बताया गया कि बेचा जा रहा है पाइप्स वगैरह दस रुपए किलो ऐसे करके। तो ये गवर्नमेंट का जो भी मटेरियल है, पब्लिक का पैसा है, तो हम भी यही चाहेंगे कि इस पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। उम्मीद करते हैं कि आप दर्शकों को हमारा ये मेहनत, ये वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, बताइएगा कि कैसा लगा। आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद।